सचिन तेंदुलकर के भारत रत्न को लेकर कांग्रेस ने भी सवाल उठाए हैं, जो आपके बयान को लेकर सवाल उठा था।
देखिए, उसका कौन क्या सवाल उठाता है वो एक अलग बात है, लेकिन लोकतंत्र है। हम सरकार पर जब आलोचना करते हैं कि अभिव्यक्ति के स्वतंत्रता को नष्ट कर रही है, तो दूसरी पार्टियां जो है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को क्यों नष्ट कर सकती हैं? कांग्रेस पार्टी के ही जमाने में सचिन तेंदुलकर को मिला था अवार्ड, तो उस समय भी हमने विरोध किया था और पार्टी लाइन से हट करके विरोध किया था। हम उस समय nitish kumar की पार्टी से राज्यसभा के सांसद थे और nitish kumar ने उसका स्वागत किया था, हमने उसका विरोध किया था। तो अब इस उम्र में कोई हमसे ये अपेक्षा करेगा कि हमारी, हमारा विवेक, हमारी समझदारी जो बात कहती है उसको हम दबा करके किसी से प्रशंसा पाने के लिए और किसी से सर्टिफिकेट पाने के लिए। देखिए, आपको याद होगा केदारनाथ का जो तीर्थ स्थान है वहां किस तरह का हादसा हुआ था और सब लोग ये बता रहे थे, लोगों का जो पर्यावरणविद हैं, जो और विद्वान लोग हैं इस क्षेत्र के, उनका मानना है कि हिमालय पहाड़ जो है बिल्कुल नया पहाड़ है, वो अभी तक स्थिर नहीं हुआ है, इसलिए बराबर उस इलाके में धरती का कंपन होता है। उस इलाके में विकास के नाम पर बिजली पैदा करने के लिए आप तरह-तरह का डैम बना रहे हैं। इसी इलाके में नहीं, आप नॉर्थ ईस्ट में भी देखिए तो उस इलाके में भी बन रहा है। उसका शुरू में लोगों ने विरोध किया था, अब उसका, लेकिन माने किसी की भी सरकार हो, जो दृष्टि है वो वही है कि किस तरह से हम अधिक से अधिक बिजली पैदा करें, अधिक से अधिक जीडीपी बढ़े, और इस, इसी का नतीजा है वहां जितना भी इन लोगों ने पुल बनाया था वो पुल जो है ध्वस्त हो गया। अभी जो एक प्रवृत्ति चली है टनल बनाने का, पहाड़ को छेद करके उसमें से रेलगाड़ी ले जाने का, उसमें रास्ता बनाने का, इन सब का आगे चल के इसी तरह का प्रलयनुमा विपदा आने वाला है। ये तो मान लीजिए कि साधन इतना हो गया है, तुरंत जो है रिलीफ पहुंच गया वहां, इसके बावजूद अभी तक पता नहीं चल पाया है कि कितने लोग मरे हैं, कितना नुकसान हुआ है। लेकिन पर्यावरण को, पृथ्वी को, प्रकृति को अपना दुश्मन मान करके जो विकास का ढांचा हमारा दुनिया में बना हुआ है, वो ढांचा रहते हुए इस तरह की घटनाओं को आप रोक नहीं सकते।
उमा भारती ने भी कहा है कि जब वो मंत्री थी तो गंगा प्रोजेक्ट का विरोध की थी।
और ठीक कहा है, ये पहली दफा है कि हर की पौड़ी माने जो आ, आ, में पानी है ही नहीं। अभी हम देख रहे थे अखबार में, हर की पौड़ी सूख गया है, उस इलाके का में गंगा में कहीं पानी नहीं दिखाई दे रहा है। जो नहर बना हुआ है गंगा से निकल करके, वो नहर भी सूख गया है। ये पहली दफा ऐसा हुआ है, मतलब हमको तो याद नहीं है, अखबार ने भी लिखा है कि पहली दफा ऐसा हुआ है कि हर की पौड़ी सूखा हुआ है। अंचमन करने का पानी जो है पेंदी में हर की पौड़ी के दिखाई दे रहा है।
तो उमा भारती माने इसी विभाग की मंत्री थी और गंगा वगैरह की भक्त रही हैं। उन्होंने तो यहाँ तक कहा था कि गंगा को हम साफ नहीं कर पाए, प्रदूषण से मुक्ति नहीं दिला पाएंगे तो हम गंगा में ही समाधि ले लेंगे। हालांकि वो बहुत बड़ा ये था, उनके बस की बात नहीं है, क्योंकि विकास जिस ढंग से हमारा हो रहा है उसमें यही परिणाम होने वाला है। और गंगा को जो स्थानीय नदियां हैं, जैसे हमारे ही गांव की नदी है, स्थानीय नदियां जो गंगा में जाकर के मिलती हैं और गंगा के बहाव को इधर Patna इस समय बहती हैं, वो नदियां सूख गई हैं। तो विकास का जो रास्ता हम लोगों ने अख्तियार किया है उसी का नतीजा है। वनस्पतियां खत्म हो रही हैं, पेड़ पौधे खत्म हो रहे हैं, तितली खत्म हो गई, माने जीव जंतु और वनस्पतियों का नाश हो रहा है। ये इसी विकास का नाता है।
ABP News आपको रखे आगे।